क्या तो देखो प्यारे बच्चों इस वाले question को देखो कि हिसमें क्या है कि एग स्वालेड सिलेंडेर तुक्यeed डिर सीलेंडर AI ये वाली रैडियस कुछ capital R, length L ठीक है, और moment of inertia, I1 about axis of the cylinder, मतलब axis of cylinder, मतलब इस वाले axis पर अगर ये cylinder rotate करता है इस वाले axis पर तो इसकी moment of inertia I1 बन रही है ऐसा बताया जा रहा question में पहला condition यहाँ fulfill हो जाता है, ठीक है, अब ये कहते है एक concentric cylinder of radius RY2 मतलब इसी cylinder में हमने एक concentric cylinder RY2 का cut कर लिया, मतलब ये radius R था और यहाँ से मैं RY2 पर गया तो ये मैं छोटा सा cylinder cut कर लिया बाहर और जिसका length इस से आदा हो, ठीक है मतलब ये cylinder मैं cut कर लिया तो इस cylinder को मैं बाहर निकालूं, तो ये जो cylinder है जो मैं cut किया हूँ, तो इसकी जो length है L dash यहाँ से लेके यहाँ तक L dash is capital L Y2 क्योंकि पूरा ये capital L था, तो इसका L Y2 और इसका जो radius है ये वाली ये वाली जो radius है, radius अदी cylinder R dash that is capital RY2 पहले का आदा है, तो अब मैं इस छोटू cylinder को जो कि cut किया हूँ, और मैं इसको इस axis पर rotate कराता हूँ, तो moment of inertia I2 बनता है, ठीक है, scan out of the origin, I2 is the moment of inertia of the cylinder, तो ये कह रहे हैं कि I1 और I2 की ratio निकालो, I1 और I2 की ratio निकालो, इसकी value कितनी होगी, उसकी हमें calculation करनी है, तो देखो, सबसे पहले जो cylinder, solid cylinder है, तो moment of inertia I जो होता है, वो disk के बराबर होता है, MR2 होता है, तो पहले case के लिए लगाओगे, तो पहले के लिए mass M1 और radius R का square divided by equation number first, दूसरे case के लिए इसी को लगाओगे, तो दूसरी का जो mass है, इस cylinder का जो mass है, वो M2 होगा, तो mass M2 और इसका radius R2 का square, और divided by two equation number two, ठीक है, तो अगर तुम यहाँ से देखोगे, यह data रखोगे, तो mass M2, तो mass M2 तो हमें पता नहीं है कितना है, लेकिन हमें यह पता है कि radius R2, इसका radius का आदा है, R by 2 का whole square है, तो यह two, तो यह जाएगा M2, R square अपान, यह four, और यह जाएगा eight, ठीक है, तो यह, इसका मतलब यह हुगा, कि अगर मैं पहले से दूसरे का ratio लेता हूँ, divide कर देता हूँ, तो मुझे क्या मिलता है, देखो, तो यहाँ से i1 अपान, i2 की जो value मिल जाएगी, तो i1 की value कितनी है, बाई, i1 की value M1 है, और इसकी value M2 है, और यह eight उपर गया, तो यह four times M1, M2 बचा, अब mass is equal to क्या होता है, four times mass is equal to होता, volume multiplied by density, तो density तो change नहीं होगा, ठीक है, और यह volume B2 multiplied by density row, तो row से row कट गया, तो यहाँ से तुम देखोगे, four times, volume क्या होता है area of cross section, area of cross section, pi r square और multiplied by length l density row, यह volume B1, अब इसका area of cross section आ जाएगा, तो इसका volume area of cross section, pi r square इसका radius, मतलब r y2 का square, ठीक है और इसका length l y2 और multiplied by density row, तो जब यह काट होगे, तो यह row ने row को काट दिया, यहाँ से l ने l को काट दिया pi square ने pi square को काट दिया, तो उपर बचा four और नीचे बना one upon four, और ए प्लस one by two, eight, ठीक है तो कुल मिला के, यहाँ से उपर चला गया, यह वाला, तो four और यह eight उपर चला गया तो 32 आजाएगा, ठीक है, तो यह यहाँ से, यहाँ से में मिल जाएगा, तो I one upon I two की जो value finally आजाएगी वो आजाएगी 32, and this is the final solution of this problem, तो यहाँ से यह जो है यह जो खाली जगह है, वो मुझे भरते हुए बहुत अच्छा लगता है तो यहाँ मैं 32 भर देता हूँ, तो बहुर ज़्यादा feel आजाएगा, थेंक्यू, बैबै, take care